इस समय की बड़ी खबर आपको बता दे जैसा की लगा तार हम आपको जानकारी दे रहें कि किसी भी शन मजदूर जो है जो एक तालिस मजदूर सिल्क्यारा टनल में फसे हुए है वो बाहर निकल सकते हैं और अब ये प्रोसेस शुरू हो गया है मजदूरों को निकालने की प चांस मिधर ओनी पंधर फंधर संखेल तक पर नाचतर है कि पास होता है अक चलती से आप गंटे में सारे आजबी बाहर आ जाएंगे ठीक है यह बड़ी खबर आप खुशकबरी दे रहे हैं खुशकबरी यह बहुत अच्छी खुशकबरी है और अब भी जो है न हमारा कंपलीट हुआ है और वो यह अपना काम करना चालू कर दिया है तो बड़ा अपडेट इस समय क और सुना आपने इस NDRF के जवान को जो यह जानकारी दे रहा है कि टनलिंग का काम पूरा हो चुका है और अब NDRF अपने काम को आगे बढ़ा रही है इसका मतलब जो स्ट्रेचर है जिसके जरिये मजदूरों को बाहर लाना है उसमें लेट कर NDRF के जो जवान है वो टनल स से उस सिरे पर पहुंच रहे हैं जहां पर ये मजदूर हैं आदमी को सुलाएंगे और खीच के इस पर करेंगे वन वाइब दिख पार रहा है हाँ दिख पार हम लोग अंदर से यहां जा चुकी है पाइप में लाइट लगा चुकी है कितने मिनित बाद मजदूरों का अब लगता है वो ठकान दूर होने वाला है और जल सभी लोग बाहर आएंगे हैं हां हां करेक्ट वर नाम बताइए परवीन यादो तो NDRF, SDRF के तमाम जो जवाने जिनसे मीडिया बात कर पा रहा है उन्होंने ये जानकारी दी है कि ये टरनलिंग का काम पूरा हो चुका है आर पार दिखने लगा है अब NDRF के जवान जो स्ट्रेचर है उनके पास उसको लेकर उस सिरे पर पहुंचे हैं जहां पर मजदूरों के बाहर निकलने की लेकिन 10-15 मिनिट का वक्त जो अपडेट हमें मिल पा रहा है उसके जरीए हमें पता चल रहा है कि 10-15 मिनिट का वक्त और लगेगा और 2-3 घंटे में ये सभी मजदूर अगले बाहर आ जाएंगे इस समय 7.37 मिनिट हो रहा है मतलब आप कुल मिलाकर अगर हम देखे तो 10-10 बजे तक ये पूरा रिस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो जाएगा क्योंकि एक मजदूर को पाइप के जरीए बाहर निकलने में 4-5 मिनिट का वक्त लगेगा 41 मजदूर है और अगर सीधा-सीधा गणित लगाये जाए तो 2-3 घंटे और ये सब्सक्राइब कारी एजियारेफ और एंडियारेफ के जो जवाने जो हमें दे रहे हैं वो यहीं बता रहे हैं आपने सुना भी उनको कि पांच मिनट पर एक्जेक्ट पाइप ब्रेक्थ्रू हो चुका है वहां पर उत्राखंड के चीप मिनिस्टर सहबान हाजिर है जनरल विके सिंग जो मिनिस्टर आफ स्टेट मौर्थ वह वहाँ पर है मौर्थ सेक्रेटरी जैनसाव वहां पर नहिच डिए दिक एमडी मिस्टर महमूद एहमद वहां पर है और डिस्टिक अडमिस्टेशन है, इंडियान आर्मी के लोग हैं, ब्यारों के लोग हैं, रैसक्यू तो इस समय का बड़ा अपडेट टनलिंग का काम पूरा हो चुका है साथ बच के पांच मिनिट पर ही ये ब्रेक्ट्रू हो चुका था अंजली के अपडेट आपके पास अंजली तक मेरी आवाज नहीं पहुँची है इस बीच अच्छी ख़बर खुशखबरी आज की शाम की सबसे बड़ी ख़बर सबसे बड़ी खुशकबरी कुछ है तो वो ये कि इस टनलिंग का काम उन मजदूरों तक पहुँचने का काम अब पूरा हो चुका है जो जानकारी हमें मिल रही है साथ बच के पांच मिनिट पर ये ब्रेक्ट्रू हो गया था यानि ये टनल पढ़ने का काम पूरा हो गया था और अपसे कुछी देर बाद अंजली का मैं रुक करूँगे अंजली क्या बेट देखिए आपको सीधे यहां हम तस्वीरों के जरीए बताते हैं जो मुख्यवंद्री धामी आपर महुचे थे तब ही माना जा रहा था कि तक्रीवन जो काम है रेस्क्यू का वो अपने अंदिम चरण में पहुच चुका है और अभी मुख्यवंद्री धामी अंदर ही मौजूद है जो एक अस्थाई अस्पताल बनाया गया है वहां पर वो पहुँचे हैं उस जगे का मुआयना किया है और अब कुछ घंटों का ही वक्त बताया जा रहा है कि लोग यहां से बाहर निकलना शुरू हो जाएंगे तो अब वो जो इंतजार वो लंबा इंतजार जो हर कोई कर रहा था तस्वीरों के जरीए लगातार हम आपको टनल के अंदर की गत्विदियां बे दिखा रहेंगे वो भी आते हुए दिखाई दे रहे हैं और मुख्यमंद्री धामी यहीं जो सफेद रंग का परदा एक दिखाई दे रहा है इसके पास ही जो अस्था इस पताल बना है उसके आसपास ही वो लगातार मुहायना कर रहे थे और अब चुकि पाइप जो है बिल्कुल और देख सकते हैं जो इस पूरे रेस्क्यों पर लगातार नजर बनाए हुए थे और पुशकर धामी जो है वो वहाँ पर खुश दिखाई दे रहे हैं मुस्कुलाहट उनके चेहरे पर दिखाई दे रहे हैं और यह साथ बच के पांच मिनिट पर जानकरी मिली है कि यह टनलिंग का क काम जो था वो आरपार मज़ूरों तक पहुंचने का काम जो था टनल का वो पूरा कर लिया गया है अब NDRF के जवान एक्शन में आ चुके हैं और किसी भी शन मज़ूरों के बाहर निकलने का सलसला शुरू हो सकता है खुद मुख्यमंत्री जब वहाँ पर पहुंचे जैस क्वार किस् कि ये ड़ी थानसास थान सब्सक्रा भाल